दोस्तों जी हाँ बिग बॉस OTT का फिर से एक बार हिस्सा बनने जा रहे हैं अरजुन बिजलानी अरजुन बिजलानी के साथ साथ में जो की एक बार फिर से आपके अपनी फैबरेट निया सर्मा हिस्सा बन चुकी है निया सर्मा हिस्सा बन चुकी है बिग बॉस OTT के प्लेटफरम पर आप लोगों को पता देना चाहता हूं कि निया सर्मा ने एंट्र ले ली है बिग बॉस OTT में और निया सर्मा वाकई में काफी अच्छा कर भी रही हैं रिया चक्रवती और उनके साथ में अरजुन विजला के एंट्र हुए है टोटल लोग अरजुन विजलानी को काफी मिस कर रहे हैं कि अरजुन विजलानी आखिरकार कितने टाइम में निया सर्मा के साथ मैं आते हैं क्योंकि निया सर्मा काफी बॉल्ड और काफी होट अव नेतरिन में गिनी जाती हैं जो कि अरजुन विजलान अपने पिरक्रिया देते नजर आने वाले हैं आरजुनी बिजलाने को हाली में ही खत्रों के खिलाडी सीजन 11 में सबी लोगों ने देखा होगा काफी अच्छा परफॉमेंस किया था लेकिन अब आखिरकार रिया चक्रवती और निया सर्मा की टकर देखने लाइक होने वाली है क्योंकि निया सर्मा सबसे बोल्ड है और सबसे खुबसूरत एक्टरस के तोर पर भी गिनी जाती है वहीं पर दोस्तों आप लोगों को बता देता हूँ कि बिग बॉस OTT में इस समय काफी बड़ा धमाल देखने को मिल रहा है जो कि दर्सक काफी समय से उत्सा ही थे नए एपिसोड के लिए सो जल्दी ही हिंदी टेलिवीजन का सबसे बड़ा सीरियल आ चुका है बिग बॉस OTT में निया सर्मा दोस्तों मैं चाहता हूँ आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सस्क्राइब कीजिए कॉमेंट करके जरूर बताए थैंक यू सो मच